हेलो एवरीवन, और आज हम बनाने वाले हैं तिल की बर्फ़ी। तिल की बर्फ़ी विंटर्स में बहुत अधिक खाई जाती है और बनाई भी जाती है। तो मैंने जिस तरीके से आज तिल की बर्फ़ी बनाई है मैं आपको बताती हूँ। तिल जो है वो हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इसके लिए मैंने आधे किलो तिल लिए हैं जिसको मैंने अच्छे से भून लिया है और इनको ठंडा होने के लिए मैंने साइड में रख दिया है। जब ये ठंडे हो जाएंगे तो मैं इन्हें पीस लूँगी। उस और मैंने चाशनी बनाने के लिए एक मोटे तले की कढ़ाई ली है जिसमें मैं चीनी की चाशनी बनाने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने 500 ग्राम ही चीनी का यूज़ किया है और मैं इसमें आधा गिलास पानी डालकर इसकी एक चाशनी तैयार कर लूँगी। चाशनी बनाते वक्त ध्यान रखें कि चाशनी आपकी जो है लगे ना, इसीलिए आपको मोटे तले की कढ़ाई का यूज़ करना है। चाशनी हमारी तैयार हो जाएगी और तिल जो होते हैं हमारे बॉडी के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और सर्दियों में इन्हें खाना बड़ा ही अच्छा होता है। तिल हमारे शरीर को गर्मी प्रदान भी करते हैं और शरीर में ऊर्जा बनाए रखते हैं। अब हमारे तिल जो हैं वो ठंडे हो चुके हैं, इतने मैं इनको ग्राइंड कर लेती हूँ, तब तक हमारी चाशनी तैयार होती है। जब हमारी चाशनी तैयार होगी तो आपको पता लग जाएगा कि चाशनी चारों तरफ से चिपकने लगती है, मतलब सफ़ेद सफ़ेद जो है अपना पाउडर सा साइड में सूखने लगता है, तो उससे लगता है कि हमारी जो चाशनी है वो तैयार होने वाली है। देखिए मैंने अपने जो तिल हैं वो भी पीस लिए हैं। मेरे को ज़्यादा बारीक तिल नहीं पीसने थे, मुझे थोड़े मोटे पीसने थे। आप चाहें तो इन्हें इमाम दस्ते में भी कूट सकते हैं, लेकिन मैंने इसे एक बार पल्स मोड पे चलाकर अपने तिल को पीस लिया है। मैंने इसमें डालने के लिए 500 ग्राम के करीब ही मावे का यूज़ किया है, जिसको मैंने पहले से ही बनाकर रखा था। और इसको अब मैंने ग्राइंड मतलब जो कद्दूकस होता है उसमें कस लिया है ताकि ये अच्छे से मेरे जो चीनी की चाशनी है उसमें मिल जाए। और भुने हुए तिलों में से मैंने थोड़े से तिल निकाल लिए थे क्योंकि मैं इन्हें ऊपर से ऐड करूँगी। चाशनी हमारी लगभग तैयार ही होने वाली है। देखिए साइड में से वो चिपकने लगी है और सफ़ेद सफ़ेद फोम आने लगी है। और अब हम चेक कर लेते हैं हाथ पर लगा के। चा जब इस तरह से तार जो है चाशनी का बनना लगे तो समझ लीजिए कि जो चाशनी है आपकी वो तैयार हो चुकी है। अब जो हमने तिल अपने साइड में रखे हुए हैं उनको इसमें डालेंगे और हम अपने तिलों को एक साथ इसमें नहीं डालेंगे, हम आधे आधे तिल इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के लिए आपको इसे लगातार चलाते रहना है ताकि जो आपके तिल हैं वो अच्छे से चीनी की चाशनी में मिक्स हो जाएं। तो हम पहले जो हमने पहले वाले तिल डाले उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब बाकी बचे हुए जो तिल हैं हम उनको भी इसमें ऐड कर लेते हैं और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम पर आपको इसे चाशनी को और तिलों को लगातार चलाते रहना है ताकि जो तिल हैं वो अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएं। और अब हम इसमें मावा ऐड करेंगे। मावा भी आप धीरे-धीरे डालेंगे और इसे चलाते रहेंगे।
इस तरीके से जो आपका मावा और तिल है वो चाशनी में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और साथ ही साथ जो आपकी चाशनी है वो भी बिल्कुल मतलब बर्फ़ी की फॉर्म में जमने के लिए तैयार होती रहेगी। इस तरीके से इसमें घोटा सा लगाएं, जैसे घोटा लगाते हैं किसी चीज़ में, ऐसे लगाएं। इससे आपकी चाशनी और मावा आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा और आपकी जो बर्फियां हैं वो बहुत ही अच्छी बनेगी। इसलिए आप धीरे-धीरे बीच-बीच में इसमें मावा ऐड करते रहें, एक साथ ना डालें, इस बात का आप ध्यान रखें। और थोड़ी देर गैस तेज करके थोड़ा सा इसे पका लें। तब तक हम, जब तक हमारी वो, अ, रेडी होती है तब तक हम दो प्लेट्स लेकर उसमें देसी घी नीचे लगा लेते हैं। थोड़ा सर्दी का मौसम है, घी जमा हुआ है तो मैंने थोड़ा सा प्लेट को गैस पर रख के उसको, अ, मेल्ट कर लिया था और दो प्लेट पे मैंने अच्छे से अपना जो, अ, घी है वो अप्लाई कर लिया है। दूसरी तरफ हमारी जो, अ, जो बर्फियाँ के वो बैटर है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। गैस मैंने बंद कर दी है और अब हम, मैं इसे बार-बार इस तरीके से चलाई हूँ ताकि ये ठंडा भी हो जाए और जो हमारा मावा और जो हमारी, अ, तिल है वो अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद आप इसे प्लेट में डाल दें। प्लेट में इस तरह से फैलाएं, एक मतलब प्लेट में इक्वल ही फैलाएं ताकि आपकी जो बर्फियां हैं वो बराबर, अ, बने। और अब मैंने इसके जब भी अच्छे से फैल गई थी तो जो मैंने तिल अलग से निकाल के रखे थे वो भी इसके ऊपर स्प्रेड कर दिए हैं। और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर कोई ड्राई फ्रूट्स भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं तिल की बर्फ़ी बना रही हूँ तो मैं तिल का ही इसमें ऊपर से यूज़ कर रही हूँ। बाकी बचा हुआ बैटर मैंने दूसरी प्लेट में अच्छे से फैला दिया है और इसके ऊपर भी तिल जो है वो स्प्रेड कर दिए हैं। अब मैं इन दोनों प्लेट को, अ, पाँच मिनट के लिए रख दूंगी और उसके बाद मैं इनके पीसेस कट कर लूँगी। जब आप पीसेस कट करें एक बार चेक कर लें, चेक करने के बाद ही आप अपने पीसेस कट करें। पीसेस कट करने से पहले जिस चीज़ से आप इसे काट रहे हैं, चाकू वगैरह से, उस पर थोड़ा सा घी का हाथ लगा लें, उसके बाद ये चिपकेगा भी नहीं और इजीली आपके ये कट जाएंगे। और आप अपने अकॉर्डिंग इसके पीसेस कट कर सकते हैं, छोटे या बड़े। मैंने इस तरीके के पीसेस कट किए थे और एक एक प्लेट की इस तरीके से बर्फियाँ मैंने निकाल ली हैं। देखिए अब मैं दूसरी की प्लेट की बर्फियाँ कट करके आपको निकाल के दिखाती हूँ। और मैंने इस तरीके से अपनी तिल की बर्फियाँ आज बनाई हैं जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी थी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो को पहली बार आपने देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना और कमेंट करना ना भूलें। और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आप किस तरीके से आप अपने तिल की बर्फ़ी बनाती हैं और आप किस तरीके से चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट टाइम आपको कौन सी बर्फ़ी या किस तरह के लड्डू आपको बना के दिखाऊं या कौन सी रेसिपी दिखाऊं, तो आप मुझे कमेंट करके, अ, ज़रूर बताएं। और thank you my friends for my watching.